Psychology के एग्जाम को लेकर बहुत सारे स्टूडेंट चिंतित है कि एग्जाम में कैसा क्वेश्चन पूछा जाएगा। जी हाँ, तो आपको इस बात से बिल्कुल भी घबराना नहीं है, क्योंकि एग्जाम से पहले पहले मैं जितनी भी क्लासेस आपके लेके आ रहा हूँ, अगर आप ये सारे क्लास को कर लेते हैं तो मुझे उम्मीद है, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ कि आपका एग्जाम में एक भी क्वेश्चन बाहर देखने को नहीं मिलेगा। जी हाँ, तो बशर्ते आपको पूरे क्लास को देखना है, जिसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना है, ताकि जितनी भी क्लासेस हो सबका नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके और आप टाइम पर क्लास को अटेंड कर सके। जी हाँ, तो बिना टाइम को वेस्ट किए हम लोग क्लास की ओर चलेंगे। और जैसा कि मैंने आपको क्लास का इंपॉर्टेंस बता दिया है कि अगर आप सारे क्लास को कर लेते हैं तो आपको एग्जाम में बिल्कुल भी पछतावा नहीं होगा। जी हाँ, आप लोग पूरे स्कोर करेंगे, इसलिए आप लोग बिल्कुल अच्छे से क्लास को पूरा देखिएगा और साथ साथ में आप लोग याद करने की भी कोशिश कीजिएगा। तो बिना टाइम को वेस्ट किए हम लोग अभी क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
जी हाँ, तो यहाँ पे क्वेश्चन वन का राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। मानसिक आयु के संप्रत्यय से किसने परिचय कराया? जी हाँ, किसने परिचय कराया है? तो यहाँ पे आपको राइट आंसर बताना है कौन सा ऑप्शन वन का करेक्ट होगा। वेरी गुड, तो यहाँ पे वन का right answer option number A correct हो जाएगा, नहीं बीने साइमन हो जाएगा। चलिए अब इसी तरह क्वेश्चन नंबर टू को देखिए और राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। व्यवहार चिकित्सा किस सिद्धांत पर आधारित है? जी हाँ, तो कौन से सिद्धांत पर आधारित है? यहाँ पे टू में right answer option number A correct हो जाएगा। जी हाँ, अधिगम के सिद्धांत पर आधारित है। और कहीं पे आपको ऑप्शन में रहेगा कि सीखने के सिद्धांत पर। जी हाँ, यहाँ पे दोनों राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आप क्वेश्चन नंबर थ्री को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। फ्राइड के अनुसार इलेक्ट्रा की अवधि में लड़कियां प्रतियोगिता करती है। जी हाँ, तो किससे प्रतियोगिता करती है? तो right answer option number C correct हो जाएगा, नहीं माँ से करती है। चलिए आप क्वेश्चन नंबर फोर को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। इसी तरह साथ साथ में आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। निम्नांकित में कौन आत्मनियंत्रण की प्रविधि नहीं है? जी हाँ, तो कौन आत्मनियंत्रण की प्रविधि नहीं है? तो right answer option number B correct हो जाएगा, नहीं आत्मसम्मान हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन फाइव को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। संज्ञानात्मक अहं किससे संबंधित है? जी हाँ, तो किससे संबंधित है? तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, नहीं उपरोक्त सभी से। चलिए अब क्वेश्चन नंबर सिक्स को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। एम एम पी आई में कितने कथन है? जी हाँ, तो कितने कथन है? जी हाँ, तो यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा। जी हाँ, नहीं पाँच सौ पचास हो जाएगा। जी हाँ, आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। सिक्सटीन पी एफ को किसने विकसित किया? जी हाँ, तो किसने विकसित किया है सिक्सटीन पी एफ को? तो सेवन में ऑप्शन में बी करेक्ट हो जाएगा, नहीं कैटेल हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर एटीन एट को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। युंग के मनोविज्ञान को कहा जाता है। जी हाँ, तो युंग के मनोविज्ञान को क्या कहा जाता है? तो right answer option number C correct हो जाएगा। जी हाँ, विश्लेषणात्मक मनोविज्ञान कहा जाता है। चलिए अब इसी तरह क्वेश्चन नंबर नाइन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर देखिए राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। वेरी गुड, तो क्वेश्चन स्क्रीन पे आ चुका है, क्या बोला जा रहा है। शेल्डन ने किस प्रकार के व्यक्तियों को बेसेरोटोनिया कहा है? जी हाँ, किस प्रकार के व्यक्तियों को कहा है? यहाँ पे राइट आंसर बताना है आपको कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। वेरी गुड, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं गोलाकार यानी गोलाकार प्रकार के। चलिए अब क्वेश्चन नंबर टेन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। अधिकांश व्यक्ति ना तो अंतर्मुखी होते हैं और ना ही बहिर्मुखी होते हैं। जी हाँ, तो उन्हें क्या कहते हैं? तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, यानी उन्हें उभयमुखी कहते हैं। चलिए अब क्वेश्चन नंबर इलेवन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। बुद्धि सीखने की योग्यता है किसने कहा? जी हाँ, ये बात किसने कहा? तो right answer option number B correct हो जाएगा, नहीं बकिंघम ने। चलिए अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देख लेंगे क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। गिलफोर्ड के बुद्धि के त्रिविमात्मक सिद्धांत में कितने कारक सम्मिलित है? जी हाँ, तो कितने कारक हैं? तो यहाँ पे वन यानी ट्वेल्व में right answer option number C correct हो जाएगा, नहीं एक सौ अस्सी हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है।
जिन व्यक्तियों की बुद्धि लब्धि 80 से नवासी के बीच होती है उन्हें कहते हैं, जी हाँ, उन्हें क्या कहते हैं? तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, नहीं उन्हें मूढ़ कहते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 14 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। व्यक्ति के जीवन में सफलता का कितना प्रतिशत संवेगात्मक बुद्धि से निर्धारित होता है? जी हाँ, तो कितना प्रतिशत? तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, नहीं 80%। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन 15 क्या बोला जा रहा है, ध्यान से सुनिए और राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। स्टैनफोर्ड बीने मापने का संशोधन कब कब किया गया? जी हाँ, तो कब कब किया गया, तो यहाँ पे आपको राइट आंसर बताने हैं कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। वेरी गुड, तो 15 में राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जी हाँ, उपयुक्त सभी हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 16 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। यदि किसी छात्र की मानसिक आयु 120 माह हो और उसकी वास्तविक आयु 96 माह हो तो उसकी बुद्धि लब्धि होगी। जी हाँ, उसकी बुद्धि लब्धि क्या हो जाएगी? जी हाँ, तो आप सबको बताइए कि बुद्धि लब्धि जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, यानी मानसिक आयु अपन में वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड। जी हाँ, तो आप यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, नहीं 125 आ जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 17 क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। वेरी गुड, तो क्वेश्चन स्क्रीन पे आ चुका है, क्या बोला जा रहा है देखिए और राइट आंसर बताइए। किस व्यक्ति के पास कितनी संवेगात्मक बुद्धि है, इसकी जांच निम्नलिखित में से किस परीक्षण द्वारा संभव है? जी हाँ, तो कौन सा परीक्षण द्वारा संभव है? तो 17 में ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, मार्शमेलो परीक्षण हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 18 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। निम्नलिखित में कौन अनुवांशिकता तथा पर्यावरण की जटिल अंतःक्रिया का परिणाम होता है? जी हाँ, तो कौन होता है? तो right answer option number D correct हो जाएगा, नहीं बुद्धि हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 19 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। शाब्दिक बुद्धि परीक्षण का दूसरा नाम है, जी हाँ, तो क्या दूसरा नाम है? यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा, पेपर पेंसिल परीक्षण हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 20 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है, राइट आंसर बताइए कौन सा करेक्ट होगा। किसने सर्वप्रथम वैयक्तिक भिन्नता को मापा? जी हाँ, तो किसने मापा? तो 20 में ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, नहीं बी ने, ने। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 21 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है, किस वर्ष बुद्धि का पास मॉडल विकसित हुआ? जी हाँ, तो कौन से वर्ष में हुआ था? तो 21 में ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 22 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। दबाव के संज्ञानात्मक सिद्धांत के प्रतिपादक है, जी हाँ, तो कौन प्रतिपादक है? तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं लेजारस हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 23 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है, निम्नांकित में से कौन एक बेमेल पद है? जी हाँ, कौन सा एक बेमेल पद है? तो 23 में right answer option number B correct हो जाएगा, नहीं मानसिक दुर्बलता हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन 24 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए। किस व्यक्ति ने कहा कि 60% मानसिक विकृतियां अनुवांशिक होती है? जी हाँ, तो किस व्यक्ति ने कहा? तो 24 में right answer option number B correct हो जाएगा, जी हाँ, नहीं कॉलमैन ने हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 25 को देख लेंगे, क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। किसी सामान्य प्रक्रिया को असामान्य रूप से बार बार दोहराने की विधि को कहते हैं, जी हाँ, तो क्या कहते हैं? तो 25 में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, मनोग्रसित बाध्यता कहते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 26 को देख लीजिए, औसत व्यसन या प्राय घटित होता है, जी हाँ, तो कब होता है? तो यहाँ पे 26 में ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ, किशोर अवस्था में। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है, निम्नांकित में से किस वैज्ञानिक ने अपराध का संबंध शारीरिक बनावट से बतलाया है? जी हाँ, तो किसने बतलाया है? तो 27 में ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, शेल्डन हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 को देख लेंगे, क्या बोला जा रहा है, फिर एड्रेस बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा।
एनोरेक्सिया नर्वोसा के ठीक विपरीत विकार का नाम है। जी हाँ, तो क्या नाम है? तो 28 में ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, नहीं बुलिमिया हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन 29 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। विभ्रम को मनोविदारिता के किस प्रकार के लक्षण में रखा जाता है? जी हाँ, किस प्रकार के लक्षण में रखा जाता है? तो 29 में ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, नहीं धनात्मक लक्षण हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन थर्टी को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। मानसिक दुर्बलता का मुख्य कारण है। जी हाँ, तो क्या इसका मुख्य कारण है? तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, इनमें से सभी हो जाएगा। चलिए आप क्वेश्चन थर्टी वन को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। निम्नांकित में कौन मनोविच्छेदी विकार नहीं है? जी हाँ, तो कौन मनोविच्छेदी विकार नहीं है? तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं तीव्र तनाव विकार हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन थर्टी टू को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। मॉडलिंग प्रविधि का प्रतिपादन किसने किया? जी हाँ, तो किसने किया? तो थर्टी टू में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं बेंडूरा ने किया। चलिए अब क्वेश्चन थर्टी थ्री को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। फ्रायड द्वारा प्रतिपादित मनोविश्लेषणात्मक चिकित्सा में निम्नांकित में सर्वाधिक महत्व किसका बताया गया है? जी हाँ, तो किसको बताया गया है? तो थर्टी थ्री में right answer option number A correct हो जाएगा, नहीं स्वप्न विश्लेषण की अवस्था। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन थर्टी फोर क्या बोला जा रहा है, ध्यान से देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। वेरी गुड, तो क्वेश्चन स्क्रीन पे आ चुका है, क्या बोला जा रहा है। संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा में जी हाँ क्या होता है? थर्टी फोर में ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, नहीं रोगी के गलत संज्ञान को दूर किया जाता है। चलिए आप क्वेश्चन थर्टी फाइव देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। गेस्टाल्ट चिकित्सा का प्रतिपादन किसने किया? जी हाँ, तो किसने किया? थर्टी फाइव में ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ एफ एफ पाल्स हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन थर्टी सिक्स को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। निम्नांकित में कौन समूह संरचना का तत्व नहीं है? जी हाँ, कौन नहीं है? तो यहाँ पे थर्टी सिक्स में right answer option number D correct हो जाएगा, जी हाँ समूह सोच हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन थर्टी सेवन। जी हाँ, तो क्या बोला जा रहा है, ध्यान से देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। सामाजिक प्रभाव का कौन सबसे स्पष्ट एवं प्रत्यक्ष प्रारूप है? जी हाँ, तो कौन है? तो right answer option number C correct हो जाएगा, नहीं अनुपालन हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन थर्टी एट देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। भारतीय परिप्रेक्ष्य में निर्धन किसे कहेंगे? जी हाँ, तो निर्धन किसको कहेंगे? तो राइट आंसर ऑप्शन में एक करेक्ट हो जाएगा, नहीं आमदनी कम एवं जीवन अपर्याप्त। चलिए अब क्वेश्चन थर्टी नाइन को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। मानव व्यवहार पर भौतिक वातावरण के प्रभावों का अध्ययन होता है। जी हाँ, तो किसमें होता है? यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा, नहीं पर्यावरणीय मनोविज्ञान में। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन फोर्टी क्या बोला जा रहा है, देखिए और राइट आंसर बताइए। आक्रमण का तात्पर्य निम्न में से किससे है? जी हाँ, तो निम्न में से कितने है, किससे है? तो राइट आंसर ऑप्शन में डी करेक्ट हो जाएगा, नहीं शोर प्रदूषण से है। चलिए अब क्वेश्चन फोर्टी वन को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। दो या अधिक व्यक्तियों के बीच वार्तालाप और अंतःक्रिया है। जी हाँ, तो कौन सा है यहाँ पे? तो फोर्टी वन में right answer option number B correct हो जाएगा, जी हाँ, साक्षात्कार हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन फोर्टी टू क्या बोला जा रहा है। परामर्श के संबंध में कौन सा कथन गलत है? जी हाँ, तो कौन सा कथन गलत है? फोर्टी टू में ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, नहीं माता पिता एवं अध्यापक ही सर्वश्रेष्ठ परामर्शदाता होता है। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर्टी थ्री क्या बोला जा रहा है, ध्यान से देखिए।
सेवार्थी परामर्शदाता का संबंध होता है। जी हाँ, तो सेवार्थी परामर्शदाता का संबंध क्या होता है? यहाँ पे फोर्टी थ्री में right answer option number D हो जाएगा। जी हाँ, नैतिक आधार हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 44 क्या बोला जा रहा है, परामर्श प्रक्रिया के चरण नहीं है। जी हाँ, कौन से परामर्श प्रक्रिया के चरण नहीं है? 44 में ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, नहीं परामर्श समापन हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन 45 देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, संचार में कूट संकेतन की विशेषता कौन है? जी हाँ, कौन सी है? 45 में ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, नहीं व्यक्ति अपने विचारों को विशेष अर्थ प्रदान करता है। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 46 क्या बोला जा रहा है, एक रक्षात्मक प्रक्रम जिसमें व्यक्ति अपनी कमजोरी या त्रुटियां का आरोपण दूसरों पर करता है। जी हाँ, तो वो क्या होता है? तो 46 में ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं परिक्षेपण हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन 47 देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फ्रायड के अनुसार ईडिपस मनोग्रंथि की अवधि में बालक प्रतियोगिता करता है। जी हाँ, तो किससे करता है? तो right answer option number D correct हो जाएगा, नहीं पिता के साथ करता है। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 48 क्या बोला जा रहा है, मर्रे एवं मॉर्गन द्वारा निर्मित व्यक्तित्व परीक्षण है। जी हाँ, तो कौन सा है यहाँ पे? 48 में ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, विषम आत्मबोधन परीक्षण हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 49। जी हाँ, क्या बोला जा रहा है देखिए और राइट आंसर बताइए, महात्मा गांधी अहिंसा के अनुगामी थे, यह शीलगुण के अंतर्गत आता है। जी हाँ, कौन सा शीलगुण के अंतर्गत आता है? यह 49 में right answer option number C हो जाएगा। जी हाँ, प्रमुख शीलगुण हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन 50 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, तनाव के धनात्मक पहलू है। जी हाँ, कौन से तनाव के धनात्मक पहलू हैं? तो right answer option number C हो जाएगा, नहीं यूस्ट्रेस हो जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन 51 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। संवेगात्मक समायोजन का आशय है। जी हाँ, तो क्या है इसका आशय? 51 में ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, नहीं परिस्थिति के अनुसार अपना संवेग व्यक्त करना। चलिए क्वेश्चन 52 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा मनोवैज्ञानिक दृढ़ता का अवयव नहीं है? जी हाँ, तो कौन सा नहीं है? तो right answer option number D correct हो जाएगा, नहीं द्वंद्व हो जाएगा। चलिए अब देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 53 क्या बोला जा रहा है, मन मस्तिष्क तथा प्रतिरक्षक तंत्र के आपसी संबंध का अध्ययन करने वाले विज्ञान को कहा जाता है। जी हाँ, तो क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे right answer option number B correct हो जाएगा, नहीं साइको न्यूरो इम्यूनोलॉजी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन 54 देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, तनाव प्रबंधन के लिए निम्नलिखित योजनाओं में कौन अधिक प्रभावी है? जी हाँ, तो कौन प्रभावी है अधिक? तो 54 में ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं संज्ञान में परिवर्तन। चलिए अब क्वेश्चन 55 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, योग के कितने अंग होते हैं? जी हाँ, तो योग के कितने अंग होते हैं? तो right answer option number C हो जाएगा, जी हाँ, 8 अंग होते हैं। चलिए अब क्वेश्चन 56 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। अगर किसी व्यक्ति की मनोवृत्ति प्रतिकूल से बदलकर अधिक प्रतिकूल या अनुकूल से बदलकर और अधिक अनुकूल हो जाती है तो यह एक उदाहरण है होगा। जी हाँ, तो ये किसका उदाहरण होगा? तो 56 में right answer option number C हो जाएगा, जी हाँ, संगत परिवर्तन का। चलिए अब क्वेश्चन 57 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, श्रेणी आधारित स्कीमा को क्या कहा जाता है? जी हाँ, क्या कहा जाता है? यहाँ पे 57 में ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, नहीं आदि रूप कहा जाता है। चलिए अब क्वेश्चन 58 को देख लीजिए क्या बोला जाए, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। मनोवृत्ति में कितने संघटक होते हैं? जी हाँ, तो कितने होते हैं? यहाँ पे right answer option number D हो जाएगा, जी हाँ, 3 होते हैं। चलिए अब क्वेश्चन 59 देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, स्कीमा है एक, जी हाँ स्कीमा क्या है? तो right answer option number B हो जाएगा, जी हाँ एक मानसिक संरचना है। चलिए आप क्वेश्चन नंबर सिक्सटी को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। पूर्वाग्रह में घटकों की संख्या होती है, जी हाँ तो कितनी होती है? तो right answer option number B हो जाएगा, जी हाँ तीन होती है। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन सिक्सटी वन क्या बोला जाए, देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा करेक्ट होगा। मनोवृत्ति की अनुकूलता तथा प्रतिकूलता की मात्रा का संबंध किससे है? जी हाँ किससे है? तो right answer option number C हो जाएगा, जी हाँ कर्षण शक्ति से है। चलिए आप क्वेश्चन सिक्सटी टू देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। विश्वविद्यालय एक उदाहरण है, जी हाँ ये किसका उदाहरण है? तो यहाँ पे right answer option number C हो जाएगा, जी हाँ औपचारिक समूह का उदाहरण है। चलिए आप क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। उच्चतम संगठित समूह है, जी हाँ कौन सा उच्चतम संगठित समूह है? यहाँ पे right answer option number C correct हो जाएगा, जी हाँ सेना क्या है, ये उच्चतम संगठित समूह है। चलिए आप क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर को देख लीजिएगा क्या बोला जाए, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। सामाजिक समूह के निम्नलिखित किस प्रकार में सर्वाधिक एकता होती है? जी हाँ किस प्रकार में होती है? यहाँ पे right answer option number D correct हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। चलिए आप क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। लोग किस कारण समूह से जुड़ते हैं? जी हाँ तो किस कारण जुड़ते हैं? तो यहाँ पे right answer option number D correct हो जाएगा, देखिए इनमें से सभी के कारण। चलिए आप क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। एकांकी परिवार में जी हाँ क्या होती है? जी हाँ तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, नहीं घनिष्ठता होती है। चलिए आप देख लेंगे next question, question number sixty seven. जी हाँ तो क्या बोला जा रहा है देखिए और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। वेरी गुड, तो क्वेश्चन स्क्रीन पे आ चुका है, क्या बोला जा रहा है। समूह संरचना से किसका संबंध नहीं है? जी हाँ तो किसका संबंध नहीं है? यहाँ पे right answer option number D हो जाएगा, जी हाँ इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। जी हाँ तो आप क्वेश्चन सिक्सटी एट देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। पर्यावरण के संदर्भ में कौन कथन सही है? जी हाँ तो कौन सा कथन सही है? यहाँ पे सिक्सटी एट में ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ क्या हो जाएगा उपयुक्त तीनों से। चलिए आप क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, फिर राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। सामाजिक श्रमावनयन के संदर्भ में कौन कथन गलत है? जी हाँ तो कौन सा कथन गलत है? जी हाँ तो right answer option number B correct हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा, इसमें निष्पादन श्रेष्ठ हो जाता है। चलिए आखिरी क्वेश्चन देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। व्यवहार चिकित्सा के निम्न में से कौन सी तकनीक उपयोग में नहीं लाई जाती है? तो कौन सी तकनीक उपयोग में नहीं लाई जाती है? तो सेवेंटी में ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, जी हाँ उद्बोधक चिकित्सा हो जाएगा।
जी हाँ तो इसी क्वेश्चन के साथ आज का क्लास इन होता है। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो आपको लाइक कर देना, अपने दोस्तों में आपको शेयर कर देना। जी हाँ तो आपको बिल्कुल भी एक भी क्लास को मिस नहीं करना है। इसके लिए आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। जी हाँ और आपका जो भी जानने वाले जो भी फ्रेंड हैं उनको भी आपको बता देना या लिंक को शेयर कर देना ताकि वो भी क्लास का बेनिफिट उठा पाए। तो आप लोगों को क्लास कैसी लगी तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और मैं आपको बता दूं कि मैं जो क्वेश्चन कवर कराता हूं यहाँ पे क्लास में सिर्फ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन कवर कराता हूँ। जी हाँ तो आपको एग्जाम में सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी पूछा जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम के लिंक को क्लिक करके जुड़ जाना है और मैं वहाँ पे आपको टेलीग्राम में जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर है वो आपको प्रोवाइड कराता हूँ। दिखा तो आपको लिंक को क्लिक करके जुड़ जाना है। तो यहाँ तक बने रहने के लिए आप सबका धन्यवाद। फिर मिलेंगे हम लोग अगली क्लास में। Till then bye bye, tata, see you on the next class.